मौजूदा दौर में देश के सबसे बड़े उद्योगपति Mukesh Ambani ने अपनी Reliance Industries को लेकर बड़ा फैसला लिया है। उन्होंने कंपनी के मैनेजमेंट में फेरबदल करते हुए वेंकटचारी श्रीकांत को नया Chief Financial Officer बनाया है। क्या है ये पूरी खबर, ये हम आपको इस रिपोर्ट में बताने जा रहे हैं। हेलो एंड वेलकम, मैं हूं श्रेया ठाकुर और आप देख रहे हैं biztak. Reliance Industries ने नई CFO Srikanth venkatachari आने वाले जून से कंपनी की कमान संभालेंगे। श्रीकांत पर कंपनी की बड़ी जिम्मेदारी होगी। शेयर बाजार में रिलायंस के गिरते शेयरों के बीच कंपनी ने ये फेरबदल किया है। कंपनी ने इसकी जानकारी शेयर बाजार को दे दी है। रिलायंस की तरफ से इसे लेकर क्या कहा गया, अब ये हम आपको बताते हैं। इस नियुक्ति को लेकर रिलायंस ने कहा है कि श्रीकांत कंपनी के विकास और उसके फ्यूचर प्लान को आगे बढ़ाएंगे। अब आपको वेंकटचारी श्रीकांत के बारे में बताते हैं। इनकी उम्र करीब पैंसठ साल है। अभी वो ज्वाइंट Chief Financial Officer के तौर पर रिलायंस के साथ काम करते हैं और रिलायंस के साथ पिछले चौदह सालों से जुड़े हुए हैं। इससे पहले उन्होंने बीस सालों तक Ciitgroup के साथ काम किया है, जहां वे फॉरेक्स ट्रेडिंग के चीफ थे। वेंकटचारी श्रीकांत कंपनी के मौजूदा CFO Alok Agarwal की जगह लेंगे। आने वाले एक जून से Alok Agarwal Reliance Industries के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के वरिष्ठ सलाहकार की जिम्मेदारी संभालेंगे। Alok Agarwal पिछले तीस साल से Reliance Industries के साथ जुड़े हुए हैं। Alok Agarwal को दो हज़ार पाँच में कंपनी का CFO बनाया गया था। Reliance Industries के शेयरों में लगातार गिरावट के बीच ये बड़ा फेरबदल किया गया है। हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन शुक्रवार को रिलायंस के शेयर की कीमत बाईस सौ तीन दशमलव पाँच शून्य थी। गुरुवार के मुकाबले शेयर की कीमत में एक दशमलव नौ छह फीसदी की गिरावट देखने को मिली। बीते बीस मार्च को ये शेयर इक्कीस सौ अस्सी रुपए के स्तर तक पहुंच गया था, जो पिछले बावन हफ्ते का सबसे निचला स्तर रहा। Reliance Industries के प्रॉफिट और लॉस की बात करें तो इकतीस दिसंबर दो हज़ार बाईस को खत्म तिमाही के दौरान कंपनी को पंद्रह हजार सात सौ बिरानवे करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट हुआ था, जबकि एक साल पहले प्रॉफिट अठारह हजार चार सौ उनचास करोड़ रुपए था। इस हिसाब से देखा जाए तो नेट प्रॉफिट में चौदह दशमलव आठ फीसदी का घाटा देखने को मिला। इसी तरह की सारी उथल-पुथल के बीच कंपनी में फेरबदल देखा जा रहा है। देखना होगा कि आने वाले दिनों में इस फेरबदल का कितना असर देखने को मिलता है। आपको हमारी जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही जो हमारे नए व्यूअर्स हैं वो भी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।